आप लोग जानते हैं कि पूरी दुनिया में 700 करोड़ लोग रहते हैं, उनमें आधे स्त्री हैं आधे पुरुष हैं। और पूरी दुनिया भर में 300 मत मजहब संप्रदाय जिनको दुनिया भर के लोग मानते हैं। और सभी मतों में, सभी संप्रदायों में, सभी पंथों में, सभी मजहब में, सभी तरह के रिलीजन में एक चीज कॉमन है और वो है प्रार्थना। प्रार्थना सब कोई करते हैं, प्रेयर करना, अरदास करना, इबादत करना, वंदना करना, अभ्यर्थना करना, पूरी दुनिया में सब जगह ये शब्द है। सब लोग प्रे करते हैं, अपने अपने ढंग से करते हैं। अब देखने वाली बात यह है कि सभी जगह प्रार्थना है, लेकिन करनी कैसे चाहिए, प्रार्थना कैसे की जाए, क्या उसका तरीका होना चाहिए, ये सीखना समझना भी जरूरी है। हालांकि ये बहुत लंबा चौड़ा विषय है, मोटे तौर से आपको ये बताना चाहता हूँ। कुछ प्रार्थनाएं होती हैं जिसमें आप भगवान को thanks करने जाते हैं। आपका कोई काम बन गया, आप धन्यवाद करने के लिए गए। कुछ प्रार्थनाएं वो होती हैं जिसमें आप भगवान से अपना दुख दूर करने के लिए जाते हैं, तो वहाँ पर वो आर्त वेदना होती है, किसी पीड़ित आदमी का दर्द अपने भगवान के सामने अपने दर्द को कहना। कृष्ण भगवान कहते हैं, चतुर्विधा भजन्ते माम जनाः सुकृतिनो अर्जुन, आर्तो जिज्ञासु अर्था अर्थी ज्ञानी च भरतर्षभ। चार तरह के लोग जो है भगवान की भक्ति करते हैं। उन चार तरह के भक्तों में सबसे पहले भक्त तो वे ही हैं जो दुख पड़ने पर भगवान का नाम लेते हैं, जिसको कहते हैं कि दुख में सिमरन सब करें, सुख में करे न कोय, जो सुख में सिमरन करे तो दुख काहे को होए। मैं इसको थोड़ा उल्टा बोलता हूँ, और जो मैं बोलता हूँ उसको याद रख लेना आप भी। अभी तक हम कहते हैं ना, दुख में सिमरन सब करें, तो मैं की जगह का कर दीजिए, दुख का सिमरन सब करें, सुख का करे ना कोई, जो सुख का सिमरन करे तो दुख काहे को होए। बस ये आपने चेंज कर लेना। अगर सारा दिन दुख ही दुख याद करोगे तो दुख ही दुख आएगा जीवन में, और अगर अपने सुख को ध्यान में रख करके भगवान को thanks करोगे और ये कहोगे इतना दिया है और आगे भी तेरी मेहर होगी ही होगी, क्योंकि तू अपने बच्चों का हमेशा भला ही चाहता है, तो वो पिता है जो अकारण अपने बच्चों को प्यार करने वाला है। इसलिए प्रभु धन्यवाद ही करते हैं, शिकायत करने नहीं आए हैं। तो धन्यवाद करने वाले को सब कुछ मिलता है, शिकायत करने वाले को कुछ भी नहीं मिलता। इसलिए शिकायती पुत्र मत बन जाना भाई। जब देखो तब शिकायत, जब देखो तब शिकायत। और कुछ लोग तो होते ही ऐसे, दिया कबीरा रोए, जहाँ देखो वहीं बैठा रोया। हर समय रोते रहने की आदत, शिकायत करते रहने की आदत। कुछ तो इतना अपना दुर्भाग्य मानकर चलते हैं कि मेरा काम नहीं बनने वाला, मेरे तो दुर्भाग्य इतना पीछे पड़ा हुआ है कि अगर कुत्ते से बचने के लिए ऊंट पर भी जाके बैठ जाऊं तो कुत्ता वहीं काटने आता है। बोले मेरा ही काम नहीं बनेगा, अगर मैं जो है कब्र खोदने का काम शुरू कर दूं लोग मरना बंद कर देंगे, इसे नहीं काम मिलना चाहिए। अगर इतनी ज़्यादा अपने अंदर निराशा भर के रख लोगे तो भाग्य अगर जाग भी रहा होगा, खुशी अगर आपके दरवाजे पर आ भी रही होगी और आप मुंह लटकाए बैठे होगे तो वो सोचेगी कि गलत पता दे दिया, हो सकता बराबर वाले का हो, तो आपके घर में नहीं आएगी, दूसरे के घर में चली जाएगी। तो क्या करना है आपको? धन्यवाद करने वाले बन जाइए। दुनिया में ज़्यादातर प्रार्थना करने वाले लोग दुख के कारण भगवान का नाम लेते हैं। ठीक है, दुख के कारण भी लो, क्योंकि जब और कोई सहारा नहीं दिखाई दे तो जो सहारों का सहारा है वो तो परमात्मा ही है। उसका नाम लेना चाहिए, उसका सहारा लेना चाहिए, उसको याद करना चाहिए। और ये ध्यान रख लीजिए, जब कुछ भी ना बुद्धि काम करे, ना पुरुषार्थ काम करे, ना अपना कोई काम आए, ना कोई पराया काम आए, जब बिल्कुल अकेलापन महसूस हो और कोई बस ना चल रहा हो, तो भी भगवान के आगे आप जाकर कहो कि प्रभु आज मेरे पास आंसुओं के सिवाय चढ़ाने के लिए कुछ भी नहीं, अगर तू भी नहीं सुनेगा तो कौन सुनेगा। इसलिए परमात्मा आज आपसे शक्ति की और सहारे की प्रार्थना करता हूँ, तू दया कर मेरा काम बने। और ये बात ध्यान रख लेना कि सबके आंसुओं का हिसाब एक ही दर पर होता है, वो भगवान के दर पर होता है। बाकी इस दुनिया में कोई किसी की पीड़ा हरने के लिए तैयार नहीं है। तो उस दर पर बैठकर अपनी प्रार्थना करें। दुख में भी पुकारा जाता है, लेकिन हर पल दुखी रहने की आदत नहीं बनाओ। हर पल परेशान ना भी उतनी बात हो, बढ़ा बढ़ा करके दुखी होकर चलें। कबीर साहब ने बड़ा अच्छा किया, कबीरा हंसना बंद कर, रोने से कर प्रीत, रो करके ही पाइए प्रेम प्यारा मीत।
अपने परम प्यारे मीत को पाना है तो अपनी दर्दीली पुकार से ही पाया जा सकता है। तो या तो पुकारना है तो बहुत ज़्यादा भावुक हो करके पुकारिए। मीरा ने जैसे कहा, एरी मैं तो प्रेम दीवानी, मेरा दर्द न जाने कोई, दर्द की मारी बन बन डोलूं। ये जो bhajan है मीरा के, सारे दर्द से भरे हुए गीत हैं। जैसे वो कहती हैं, महाने चाकर राखो जी, मुझे अपना नौकर बना लो मेरे गोविंद मेरे ठाकुर, मैं तुम्हारी चाकरी करूं। सभी में पीड़ा वेदना का की अभिव्यक्ति है कि अपने दर्द को भगवान के आगे छलकाते हुए उससे मांगा जाए। तो एक तरह के भक्त तो वे हैं जो दर्द से पीड़ित होकर अपनी वेदना को भगवान के चरणों में अर्पित करते हैं और उससे सहायता की प्रार्थना करते हैं। तो ये भी एक तरीका है। दूसरा एक तरीका और है जिसके द्वारा आप अपने ऊपर कृपा पा सकते हैं, उसे भी आप लोग ध्यान से सुन लीजिए। एक तरीका वो होता है कि जब आप अपने परमात्मा की कृपाओं को याद करते हुए, उसको thanks करते हुए, उसको आप ये सब याद दिलाते हुए कि मैं आभारी हूँ, मैं धन्यवादी हूँ, मैं हर तरह की कृपाओं के लिए आभार व्यक्त करता हूँ, तो वो जो प्रार्थना आप करते हैं वो भी एक रूप है। लेकिन एक तीसरा रूप आपको याद रखना है। तीसरा रूप जो प्रार्थना का मैं बताने लगा हूँ, ये तो पक्का पक्का याद कर लेना। ये रूप वो है कि जिस समय में आप ये नहीं कहते कि जिंदगी का रास्ता बहुत कठिन है, भगवान और आसान कर दो, तब आप ये नहीं कहते भगवान बड़ी जिम्मेदारियां, बहुत बड़ा बोझ, बहुत बड़ा भार सिर पर आ गया, आप दूर कर दीजिए। आपकी प्रार्थना का ढंग बदल जाता है। आप कहते हैं जिंदगी का रास्ता कठिन है, मैं नहीं कहता कि तू इसे आसान बना, मेरी प्रार्थना तो यह है कि कठिन रास्ते पर भी आसानी से चलना मुझे आ जाए, बस यह आशीर्वाद है। मैं नहीं कहता कि मेरी जिम्मेदारियों के बोझ को हल्का कर भगवान, इतनी सारी जिम्मेदारियां मत दे, भले ही कितनी जिम्मेदारी दे, लेकिन इतने कंधे मजबूत कर के हर जिम्मेदारी को आसानी से उठा सकूं। मैं तुझसे अपने कंधे मजबूत करने की प्रार्थना करता हूं कि मुझे इस लायक बना कि ये जिम्मेदारी तो क्या, इससे भी बड़ी जिम्मेदारी आए तो हर जिम्मेदारी को निभा सकूं। मैं शक्ति की प्रार्थना करता हूं, मैं सुबुद्धि की प्रार्थना करता हूं, उलझनों के मार्ग पर इस तरह चलूं कि हर उलझन को सुलझा सकूं, ऐसी सुबुद्धि की कामना करता हूं। बस ये है असली प्रार्थना।